शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें लल्ला कोबर्दन पुजा के साथ साथ हमें इंद्र देव की भी पुजा करने चाहिए ना मैया या क्या कह रही है इंद्र देव की पुजा ना करने का नेड़ तो समस्य ब्रिजवासियों ने एक साथ लिया था फिर आपके मन में पुना इंद्र पुजा की काना मनुष्य के जीवन में सभी देवताओं का अपना अपना यूगदान और महत्व होता है फिर यदि हमने इंद्र देव की पुजा कर भेली तो इससे क्या अंतर बढ़ जाएगा मैया समस्य पुजा में नहीं पर इंद्र देव ने जो अधर्म किये है ये जानते हुवे भी हम इंद्र देव की पूजा करते हैं तो इसका आर्थ ये है कि हम इंद्र देव के धर्म में उनका साथ दे रहे हैं मैं धार्पाद्वन कुछ नहीं जानती लल्ला मैं बस इतना जानती हुँ कि कही प्रिट वासियों का जीवन संकट में ना पढ़ जाए मैया जिती धर्म का पालिंग करते हुवे कोई संकिट आया तो हम सब मिलकर उसका सामना करेंगे तुम्हारे बस यही समस्या है काना एक बार जिस बात की हट कर लेते हो फिर अपनी मैया की भी नहीं सुनते तुम इसलिए मैं तुमसे कुछ भी नहीं कह रही है मैया मैं आपके दिखाय धर्म के मार्ण पर चल रहा हूँ और अब आप ही मुझे इंद्र पूजा का अधर्म करने को कह रही है काना अब मैं तुम्हारी बातों में नहीं आने वाली एक बात कान खोल के सुन लो जब तक इस घर में इंद्र देव की पूजा नहीं होगी तुम्हारी मैया तुमसे बात नहीं करेगी इसलिए तुम्हें मेरी बात माननी होगी आने वाली एकादशी को इंध्रदेव के पूजा करनी ही होगी अरा आयन ना रहा है महादेव जिसका बहता वही हुआ महिया एशोदा ने इंध्रदेव के भह के कारण तो अनर्थ हो जाएगा प्रुभू, अनर्थ हो जाएगा. मैया, आप ये... मैंने कहाना करह, ये मेरा अंतिम निर्ने है, और तुम्हें ये निर्ने, मानना ही होगा. प्रतिवर्ष के समान, इस वर्ष भी हमें इंद्रपुजा करनी ही होगी. मैया, मेरी बात सुनें, मैया. कुछ तो बात है, ऐसी कौन सी खटना खटी, जिससे मैया ने इतना कठूनेन ले लिया है. और अब तो फो मेरी बात भी नहीं सुनना चाहती, मुझे क्यात करना होगा, कीवल तभी मैं मैया के लेने का परिवर्थित कर सकता हूँ. मैं जानता हूँ काना, आप सभी का प्रतिरोत कर सकते हैं, किन्तु अपनी मैया का नहीं. कले ही, आप प्रमात्स्त्र को निश्वल कर सकते हूँ. किन्तु अपनी मैया के एक बार डांटने भर से, आप स्वयम को उखल से बान लेते हैं. यसलिए, इस पार मैंने प्रेम और ममता के अस्त्र का प्रयोग किया है. आपने तेरा कहना तो नहीं माना, किन्तु आपको अपनी मैया के समुख नत्मस तक तो होना ही होगा. कोवर्धन की पूजा त्यात कर, आपको इंद्र की पूजा करनी होगी. कोवर्धन यात्रा हमने संपंड कराई थी. कोवर्धन यात्रा में कितने संकट आय थी, पर हमने यात्रा में कोई बाधा नहीं आने थी. इसलिए सम हमसे प्रेसंद्ध होकी राधे-राधे कहने लगे. राधा, यदि तुम ना होती, तो क्या हो तब रिजवासी होगा? वही तो विशाखा, पर इकोपाल तो हमें कुछ समझता है नहीं है. बस उसका काम निकल गया, तो भूल गया हमें. और हमसे मिलने तक नहीं आया. वह राधा, तुम भी तो मिलने नहीं गई न, उससे वरिंदवे. अरे, हमारी बात कुछ और है. हम राधा है, बरसानी की राधा. गोपाल को तो हमसे मिलने आना चाहिए. हम उसकी इतनी चिंता करते हैं, पर उसको तो हमारी चिंता होती ही नहीं है. तो तुम भी क्यों नहीं छोड़ देती उस गोपाल की चिंता करना? ये भी कोई कहनी की बात है क्यों? चिंता तो दूर, हमने उस गोपाल की बारे में सोचना भी छोड़ दिया है. वह बरसाना आय या ना आय राधा को उसकी कोई परवा नहीं. वह बंपाल चाहे हमारे द्वार तक ही क्यों ना आज़ा, पर हम उसे कोई प्रतिय।त्तर नहीं नहींगे. जानती हो जब लल्ला जा रहा था तो तुम लोगों ने उसे रोका क्यों नहीं मेरे यातिरिक मेरी लल्ला के किण फूम्य ने नहींक? मेरे यातिरि की मेरे लल्ला की किसी को और चिंता ही नहींए यह- लंदरानी वो तो मैं… तो मैं किया, जब तक मेरा लाला नहीं आएगा, मेरे रिदे को शांती नहीं मिलेगी, बतानी कहा होगा मेरा लाला, मुष्वाइक काम कर, तू जा के मेरे लाला को खोजला, हाँ, वो ना, वो यहीं कही होगा, जा, जा खोजला उसे, सुंदर, हो सकता है कि वो महावन में हो, जाओ, वहाँ जा के देखो, मंदरानी, यदि काना लौटा नहीं तो, नहीं है का मिल्ब, उससे के दखी, उसके महिया, उसकी प्रदिक्षा कर रही है, तो देखना, बोरा दोड़ा दोड़ा आजाएगा, जा ना, सुंदर, खोज ना मेरे लाला को, यहीं गहीं होगा, वो जाओ, वो तोड़ा दोड़ा आएगा अपने भाइया के पास, वो आएगा, लाला, यह नारायव, क्या करूँ मैं, इससे अपना दुख साज़ा करूँ, आना से बात मनवाने के लिए, मुझे उससे कड़ाई करनी होगी, सब करना दुख सकती, पर मैं, मैं काना को एक शण्ड के लिए भी दुखी नहीं देख सकती, पर जाने कहा होगे, पेरस, पर जानी को. नंदराने, नंदराने, इंदरदेव, देखा सक्यों, हम नहीं कह रहे थी, कि गोपाल हमें कभी नहीं भूल सकता, वो आता ही होगा, अलो, अब आ गया हमारा गोपाल, पर राधा, तुम तो कह रहे थी कि, हाँ हाँ, हम जानते हैं, हम क्या कह रहे थी, पर अब तो गोपाल आ गया है न, क्यों गोपाल? क्या हुआ गोपाल, तुम इसे दुखी क्यों हो, राधा, एक बहुत बड़ी दुविधा खड़ी हो गई है मेरी समुक, इसलिए मैं आया हूँ तुम्हारे पास, कैसे दुविधा कोपाल? मैया ने इंद्रदेव की पूजा का हट पकड़ लिया है राधा, और वो कह रहे है, कि यदि मैंने इंद्रदेव की पूजा नहीं की, तो वो मुझसे बात नहीं करेगी, पर इंद्रदेव के अधर्म के कारण ही तो, सब प्रिजवासी उनकी विर्थ हो गए थे, फिर पु मैं या पुनर इंद्रदेव की पूजा करना चाहती है, काना कुछ शनों के लिए ओजल क्या हुए, तुम इतनी भैबित हो गई, सोचो यदि काना सदा सदा के लिए कहीं खो जाए, तब तुम क्या करोगी नंद्रानी, यह आप च्या कह रहे हो इंद्रदेव, अभी तो मै केवल कह रहा हूँ, किंतु यदि काना ने मेरी पूजा नहीं की, तो मैं काना को सदा के लिए वहाँ फेजने पर विवश्च हो जाऊँगा, जहां से पुना कोई नहीं लोटता, पिद्रदेव, मैंने प्रयास किया, लल्ला को समझानी की वो आपकी पूजा करे, तो मेरी पूजा नहीं सुनता, माना की काना को मेरी पूजा नहीं करनी, किंतो तुम तो मेरी पूजा प्रारम कर सकती हो, ना, आप कहना क्या चाहते हो, आप कहने स्कुन्ने का समाई पीच अब समय है केवल निर्णाय लेने का और निर्णाय तुम्हें लेना है कि तुम काना को जीवे देखना चाहती हो पत्वा नहीं और वैसे भी पहले से ही कंस नमक संकट तुम्हारे लला के सर पर तो मन रहा ही रहा है तुम्हें है। कि यदि एंद्र का प्रकोग चा गया, तो इस संसार की कोई भी शकती उहारे लला को बचा नहीं पाय कि हैंद्र देव, मैहेंसा नहीं होने दुझे, चाहें कुछ भी हो जाये, मैं अप्नी लला का अहत्त्य होने दुझे, इंद्र दूरम्भ करो देवाधी पती, देवराज इंद्र की पूजा क्योंकि जब मैया इंद्र की पूजा करेगी तभी तो लला विवश हो जाएगा अन्य था मैं समझ कहीं देद आप जेसा कहेंगे वैसा ही होगा मैं करूगी इंद्र को जाएगा आने वाले एकादशी को मैं मनाओंगे इंद्र हुजा मैं करूगी आपके पूछा इंद्र देव मैं करूगी रोजे थै ना रायन ना रायन प्रभू जिन आधार्मिक कारियों को मिटाने के लिए प्रभू कान्या का संसार में अफ्तार हुआ है यदि इंद्र देव के भैसे उनकी मांचिक यातना के कारण यदि मैया यशोदा उनही कारियों को करेगी तो अनर्थ हो जाएगा महादेव देव रिशी यही तो मा की ममता होती है और धर मधर पाप पुन्य सबसे परे होती है मा के लिए यदि महत्व होता है केवल उसकी संथान का मा का पूरा जीवन अपने संथान के लिए समत्पित होता राज मयया यशोदा उसी समर पर उसी मात्रतु धर्म का पालन कर रही है कुपाल, तुम संसार की इतने बड़े-बड़े समस्याओं का हल करते हो, इतने बड़े-बड़े असुरों का वर्थ करते हो, फिर तुम इतनी छोटी से बात नहीं समझ पा रहे हो मैया मुझसे बात नहीं कर रही है, और तुम्हें ये छोटी बात लगती है गोपाल, ये है तो बहुत बड़ी बात, पर इसके पीछे का कारण अत्य छोटा है। वो क्या राधा? ये खी इंद्र देम ने अवश्य ही ये शोदक आखी को कोई भै दिखाया होगा। है? हाँ गोपाल, और एक मा अपने संतान से बात ना करे, इसके पीछे एक ही भै हो सकता है, संतान पर संकर का भै है। तुम सत्य कहरी हो रहा था, मैं ये कभी मुझे अपना भै नहीं बता थी। और ऐसी बाते अपने रिदे में छुपा कर रखती है। अवश्य इंद्रदेव ने, उन्हें मुझ पर कोई संकर डालने की बात कही होगी। तभी वो उन्हें इंद्रपूजा के लिए तयार हुई होगी। पुष्पा, पंडिची को इंद्रपूजा की सुछना दे दी तुमने। जी नंद्रानी। पस एक बार इंद्रदेव की पूजा हो जाए। फिर सारे संकट डल जाएंगे। और मेरे लल्ला के जीवन पर संकट है, वो भी नहीं आएगा। नंद्रानी, नंद्रानी। ये गोबर्दन पूजा तो हो गई। अब किस पूजा के तैयारी चल रही है। इंद्रदेव जी, मैं इंद्रदेव की पूजा करने जा रही है। ये क्या कह रही हो, नंद्रानी। काना ने तो पूजा करने से मना किया है न, इंद्रदेव की। काना का निर्ने काना जाने। ये मेरा अपना निर्ने है। पर ये तो अधर्म होगा, नंदरानी. आप लोगों को जो सोचना है, वो सोचिए. पर मैं अपना निर्णय अप नहीं बदल सकती. नंदरानी, इंदरदेव की पूजा का ब्रोध आपके घर से आरम हुगा. आपके ललाने अधर्म करने से रोका, और आप स्वयमी इंदरदेव की पूजा करेंगी. लोगों का बिश्वास धर्म में और परवत राज गोवर्दन में कैसे शेष रहेगा? वो आप लोगों की समस्या है, मेरी नहीं. मुझे जो आविश्चिक लगा, वो में करने जा रही हूँ. अभी बहुत कार्य शेष है. आग्यादीची. लगता है अब हमें काना से ही बात करनी पड़ेगी. चलो, काना को सुझित करना होगा. उसके घर में या अधर्म हो रहा है. चलो! पर राथा, अब मैं क्या करूँ? कैसे दूर करूँ मैया के इस भै को? कुपाल, हम तो किवल इतना चानते हैं, कि प्रेम के सबुख ना तो कोई संकट ठेड़ता है और ना ही कोई भै. इसलिए तुम्हें भी या शोदा काकी को प्रेम से ही समझाना होगा. अपनी मम्ता के कारण ही तो, मैं या सत्य को देख नहीं पा रही है. गोपाल, इंद्र देम ने या शोदा काकी की जिस मम्ता का सहारा लिया है, उन्हें भैभीत करने के लिए तुम्हें उसी प्रेम और मम्ता को उनका बल बताना होगा. जब हानुमान जी अशोक पाटिका में लगू रूप में माता सीता की सम्मुग गए थे, तब माता सीता भी उन्हें देखकर जिन्ते थो उठी थे. कि इतना छोटा सा कपे, इतने बड़े-बड़े अशोरों का सामना कैसे करेंगी। तब हानुमान जी ने माता सीता को अपना शक्तिशाली रूप दिखाया था। उसी प्रकार तुम्हें भी ये शोदा काकी को अपना वो बक्ष दिखाना होगा, जिससे वो इंदर देव का भै भूलकर तुम पर भी वैसे ही विश्वास कर सके, जैसे हम तुम पर करते हैं। काना, नंदरानी, तुम्हारी मैया! क्या हुआ मैया को? वो सबके मना करने के पश्चात भी इंदर देव की पूजा करने जा रही है काना। कुपाल, अब तुम्हें ये शोदा काके को ये अधर्म करने से रूख सकते हो। इसलिए जाओ कुपाल, शीक्रता करो। राथा, अब मैं समझ गया हूँ कि मुझे क्या करना है। कैसे मयया के इस भय को दूर करना है। चलो काका। गुपाल, हमें तुम पर ओन विश्वास है। जैसे तुम सारे संकट दूर कर देते ह। वैसे ही तुम इस संकट को भी अवश्यसमाप करतोगी। पुष्पा, कल ब्रह्म मोहरत में हमें इंद्र पूजा आरम करनी ही होगी। इसलिए मैंने सारी तैयारिया करके रखी है। और हां, मैंने वस्तुों की सूची भी बना के रखी है। जाओ जाके ले आओ। सुन्दर, तनिक शिग्रिता से इंद्र देव की प्रतीमा निर्मान करो। हमारे पास ज्यादा समय नहीं है। नंद्रानीम प्रतीमा बन रही है, थोड़ा समय लगेगा। इंद्र देव की प्रतीमा निर्मित हो रही है। पूजा की तैयारी चल रही है। इसका अर्थ है, आपका नीड़े अटल है माया, आप इंदरदेव के पूझा अवश्य करेगी. कानहा, मैं जानती हूँ, कि तुम इंदरदेव के पूझा नहीं करना चाहती। जैसे कि तुम मेरी बात नहीं सुनते, वैसे मैं भी तुमारी बात नहीं सुनेंगी। मैया, अपने लल्ला को भूजन तो कराओगी ना, सुबह से कुछ नहीं खाया मैंने लल्ला, जो भूजन तुम छोड़ कर गए थे, वो अब भी वाहा है, जाओ और जाकर भूजन कर लो पर मैया, मैं अपने हातों से केवल भूजन करता हूँ ना पर अभी मेरे पास समय नहीं है कानहा, देख रहे हो ना, मैं कितनी वियस तूँ, जाओ जाकर भूजन कर लो मैं समझ गया मैया, आप मुझसे इतना कठोर व्यवार, इंगर देव की पूजा के लिए कर रहे हो ना तो ठीक है मैया, आपको इंगर देव की पूजा करनी है ना, तो कीजिए, क्योंकि मैं सब कुछ सैन कर सकता हूँ, पर अपनी मैया को दुखे नहीं देख सकता देखा देवगंड, अंतता काना को अपनी मैया की बात माननी ही पड़ी, अपनी हट को थ्याग कर, इंद्र का देवत को स्वीकार करना ही पड़ा, तो कि इंद्र ही है, सर्वशक्तिशाली, इंद्र ही सर्वत्र है, और इंद्र ही सर्वपूजनीन, और जब काना स्वयम मेरी भक्ति करेंगे, इस समस्थ संसार को मेरी पूजा करनी ही होगी, मैया, अब तो कराओगी ना अपने ललाखों भूजन अपने हातों से, क्योंकि अब तो मैंने इंडल दीव की पूजा के लिए हाम ही भर दी है कान्हा, सारे निड्ने तो तुम स्वैम करते हो, तो स्वैम भूजन नहीं कर सकते क्योंकि मैया आपकी हातों से भूजन करने में इस वात आता है पर आज तुम्हें स्वयम ही भूजन करना होगा कानहा जाओ मैया फिर मैं भी आपके दिया हुआ भूजन ने करूंगा फिर मेरी जो इच्छा होगी जो मन होगा वो खाऊंगा मैया जो तुम्हारा मन करता है वो तुम करो मुझे पूजा की तैयारी करने दे पक्का ना मैया हाँ अब जाओ यहां से मैया मैं अंतिम बार कह रहा हूँ जैदि आप मुझे अपने हाथों से भूजन नहीं कराऊगी तो मेरी जो इच्छा होगी मैं खानूंगा कानहा तुम क्यों मेरा समय नश्ट कर रहे हो तुम्हें जो करना है करो और मुझे मेरा कार्य करने दू ठीक्या मैया आप अपना कार्य कीजी मैं अपना कार्य करता हूँ कार्य करता है करता है हरे क्रिष्णा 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 हरे हरे क्रिष्णा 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 लाल्ला, यह तुमारी मैया का आदेश है, मुख खोलो आपना, जो आदिया मैया? िरतीला, जो आदिया लाल्खेम繼續 पादेश जैंना, जो आदिया मैया?